तो जय हिंद साथियों, आज के इस क्लास में हम लोग प्रतिशत यानी Percentage का basic एकदम जीरो से जीरो लेवल कह सकते हैं, उसका डिस्कशन करेंगे। इसमें आपको ये बताया जाएगा कि जैसे आप अगर मान लीजिए किसी एग्जाम में कितना भी नंबर पा जाए, कितना भी आपका नंबर आ जाए, अगर आपको Percentage निकालने के लिए बोला जाए कि आप जो भी अंक पाए हैं, जो भी मार्क्स पाए हैं, उसका Percentage निकालिए। दूसरा क्वेश्चन हम लोग इसमें लेंगे कि अगर आप दुकान पर जाते हैं, दुकानदार बोलता है कि आपको इतना परसेंट डिस्काउंट दिया जाएगा, तो दुकानदार कितना आपको पैसा छोड़ेगा। Percentage में तो बोल दिया कि दस परसेंट छोड़ेंगे, बीस परसेंट छोड़ेंगे, लेकिन आपको कितना रुपए वो आपके मूल्य में ये कम करेगा, तो इस पे हम बात करेंगे। अगला, अगर मान लीजिए ऐसा होता है कभी-कभी कि आपके साथी ने अधिक अंक पा गया, आप कम पा गए, तो आपको ऐसा देखना होता है कि हमारा साथी जो है हमसे कितना परसेंट अधिक है, कितना प्रतिशत में अधिक है, उसको हम लोग इसमें देखेंगे। और शुरुआत करते हैं हम लोग इसमें कि सबसे पहले कि ये प्रतिशत जो होता है, प्रतिशत होता क्या है, इसका मतलब क्या है, प्रतिशत क्यों है, कैसे है। वैसे भी अगर प्रतिशत का डिटेल वीडियो देखना होगा तो डिस्क्रिप्शन में उस प्लेलिस्ट का लिंक दिया गया है, यानी अरिथमेटिक मैथ के नाम से प्लेलिस्ट होगा, उसको विजिट कर सकते हैं। वो आपका कंपटीशन एग्जाम के लिए था, जो मतलब हायर लेवल का कंपटीशन एग्जाम होता है। और ये आप अगर आप मान लीजिए अभी शुरू कर रहे हैं, फ्रेशर हैं, अभी आपने कहीं भी तैयारी नहीं किया, चाहे आप छोटे क्लास में हैं, तो भी इस वीडियो को देखिएगा, इसमें पूरा डिस्कस किया जाएगा Percentage के बारे में। आज के बाद इसमें कोई भी आपको कन्फ्यूज़न नहीं रहेगा Percentage में। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे प्रतिशत होता है, प्रतिशत मतलब होता क्या है, आखिर प्रतिशत क्यों लिखा जाता है, और कोई नाम नहीं मिला इसको, प्रतिशत ही क्यों लिखा, क्या कोई दूसरा नाम भी लिख सकते हैं इसके स्थान पे? ओके, तो देखिए प्रतिशत का सीधा अर्थ है क्या है कि प्रति मतलब क्या होता है, आप कहते हैं ना प्रति मतलब प्रत्येक, प्रति मतलब प्रत्येक, और शत मतलब सौ, प्रति मतलब प्रत्येक और शत मतलब क्या सौ। इसका मतलब होता है कि ये ऐसा मशीन कह सकते हैं, मशीनें मान लीजिए, या ऐसा सिस्टम है जो किसी भी वस्तु का मूल्य, मान, कोई भी अंक या संख्या को ये हंड्रेड पे देखता है। ये कहता है कि हम कहीं नहीं देखेंगे, हम ये देखेंगे कि हमको ये बता दो कि ये जो संख्या है सौ में कितना है, सौ में बताओ कितना है। यानी ये कहता है कि हम कहीं कुछ नहीं देखने वाले, हम आंख अपना बंद कर लिए हैं, हमको सिर्फ ये बताओ कि ये जो वस्तु है ये सौ पे कितना है, यानी सौ में कितना है ये। ओके, यानी प्रति सौ में ये कितना है। जैसे अगर एग्जांपल लिया जाए बीस परसेंट कहा जाता है, बीस परसेंट कहा जाता है, तो इसका मतलब क्या होता है, इसको लिखते हैं बीस बटा में सौ, यही लिखते हैं। तो इसका मतलब ये है कि ये जो वस्तु है सौ में बीस है, यानी अगर सौ रुपये है तो उसमें से ये बीस रुपये है, ठीक है, यानी प्रतिशत वो मान लीजिए सिस्टम है, वह मशीन कह सकते हैं। ये एक प्रकार का मशीन बना दिया गया कि हर चीज़ को सौ पे देखेगा, कहेगा हम कुछ नहीं जानते, हम सौ पे देखेंगे आपको, है ना। तो प्रतिशत मतलब क्या होता है कि कोई भी अंक, कोई भी संख्या सौ में कितना है, है ना, सौ में कितना है, वही प्रतिशत होता है। इंग्लिश वाले अगर होंगे आप तो इंग्लिश वाला देखिएगा कि इंग्लिश वाले में क्या है कि इसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं, percentage. Percentage, पर मतलब इसको अलग किया जाए, सेंटेज मतलब अलग किया जाए, पर मतलब प्रत्येक, इसका भी पर मतलब क्या होता है प्रत्येक, और सेंटेज मतलब सेंचुरी। सेंचुरी आपने बहुत क्रिकेट में देखा होगा, सेंचुरी मतलब शतक, इसका मतलब भी वही है कि कोई भी वस्तु, प्रत्येक वस्तु सौ में कितना है भाई, सौ में कितना है बता दो, सौ में बताना है। ठीक है, आशा करते हैं इसका बेसिक आपको क्लियर हुआ होगा। ठीक है, तो हम लोग आगे बढ़ते हैं। प्रतिशत का मतलब आपको समझ में आया होगा कि प्रतिशत एक ऐसा यंत्र है, प्रतिशत एक ऐसा यंत्र है जो क्या देखता है कि सौ में कोई वस्तु कितनी है, प्रति सौ है ना, प्रतिशत, प्रतिशत मतलब प्रति सौ में कोई वस्तु कितना है, प्रति सौ मतलब प्रति का मतलब ही होता है बट्टा में सौ, है ना। बीस परसेंट हमने लिखा तो बीस बट्टा में सौ, तीस परसेंट लिखा तो तीस बट्टा में सौ, ओके। अगर हमने पचास परसेंट लिखा, पचास परसेंट तो पचास बट्टा में सौ लिखना पड़ेगा, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं। अब क्या होता है कि आप लोग प्रतिशत को लिखने के लिए एक सिंबल का यूज करते हैं, उसका नाम होता है ऐसा, यानी एक आड़ी टेढ़ी लाइन खींचिए, एक नीचे बिंदी एक ऊपर बिंदी, प्रतिशत हो गया, ठीक। अब ये प्रतिशत बराबर होता क्या है एक्चुअली में? एक्चुअली में होता है one upon hundred, one upon hundred होता है इसका मतलब, यानी प्रतिशत का मतलब क्या होता है, वन अपान हंड्रेड होता है। चलिए, तो प्रतिशत का मतलब वन अपान हंड्रेड होता है, ओके। एक और नोट याद रखिएगा, किसी भी संख्या, पहला है, किसी भी संख्या को प्रतिशत में बदलने के लिए कोई भी संख्या आपका हो, जैसे मान लेते हैं ये संख्या हमारे पास है पाँच बट्टा में पाँच बट्टा में चार मान लेते हैं, पाँच बट्टा में चार, पाँच बट्टा में चार कोई संख्या है, इसको बोलेगा प्रतिशत में बदलो। अब देखिए टाइप पहला हम लोग का है, नोट करिएगा, किसी भी संख्या को प्रतिशत में कैसे बदलेंगे, है ना। तो ये संख्या है, इसको हम लोग बदलेंगे किसमें, प्रतिशत में। तो फिर कैसे प्रतिशत में बदलेंगे, तो आगे देखिए पाँच बट्टा चार तो लिखा गया है, लेकिन किसी भी संख्या को प्रतिशत में बदलने के लिए, प्रतिशत में बदलने के लिए, जैसे पाँच बट्टा चार है, प्रतिशत में बदलने के लिए उस संख्या में या उस फ्रैक्शन में सौ अपान सौ, यानी सौ अपान सौ कहने का मतलब क्या है कि सौ बट्टा में सौ, इसको हम लोग सौ परसेंट भी कह देते हैं, इसको सौ परसेंट भी कह देते हैं। लेकिन आप तक, आप लोग अभी तक पढ़े होंगे किसी भी संख्या को प्रतिशत में बदलने के लिए सौ से गुणा करते हैं, ठीक है। यानी हम यहाँ पे पाँच बटा में चार से अगर गुणा कर दें तो यहाँ पे कटा काटें तो पच्चीस चौके सौ, पच्चीस पाँच एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस, तो फिर यहाँ percentage कैसे आ जाएगा ये तो हम बताइए।
Percentage कहाँ आ जाएगा जब यहाँ पे कोई बट्टा में सौ है ये नहीं है तो percentage कहाँ से आएगा? इसीलिए जब भी आप इसमें गुणा करें, मतलब जब भी percentage बदले, तो इसका मतलब होता है कि कोई भी संख्या है परसेंट में बदलना होगा तो उसको क्या करना पड़ता है कि सौ बट्टा में सौ से गुणा करना होता है। नहीं करेंगे तो कोई भी संख्या में अगर सौ बट्टा सौ से गुणा नहीं करेंगे, जैसे पाँच पाँच बट्टा चार है, अगर हम सौ से गुणा कर दें तो इस संख्या का मान सौ गुना बढ़ जाएगा, पहले से सौ गुना बढ़ जाएगा। क्यों? कि हम एक्चुअली सौ से गुणा कर रहे हैं, जितना से गुणा करेंगे उतना गुना तो बढ़ेगा किसी वस्तु का मान ना। लेकिन हमारा मैथ में फॉर्मूला, मैथ में रूल है कि जितनी संख्या से हर में गुणा कर रहे हैं उतनी ही संख्या से, सॉरी, जितनी संख्या से अंश में गुणा कर रहे हैं, अंश ये है पाँच, उतनी ही संख्या से हर में ही गुणा करिए, तभी आपका सही माना जाएगा। ठीक है, तो आशा है कि आपको क्लियर हुआ होगा कि हम सौ बट्टा सौ से गुणा क्यों करते हैं। ठीक, अब इसका मतलब क्या होता है कि यही आगे जाकर ये कट जाएगा, ये तो कट जाएगा पच्चीस सौ के सौ, तो ये पच्चीस गुणे पाँच होगा तो ये क्या बनेगा एक सौ पच्चीस, और यहाँ से तो हट गया पच्चीस, तो यहाँ पे वन बट्टा में सौ, तो वन बट्टा का सौ मतलब हम पहले ही बोल दिए थे कि percentage का मतलब होता है वन बट्टा में सौ, वन बट्टा में सौ, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं एक सौ पच्चीस प्रतिशत, एक सौ पच्चीस प्रतिशत, सही है। अब तो इस वन बट्टा के सौ के स्थान पे हम क्या लिखेंगे percentage, यहाँ पे percentage लगा दिया है। आगे बढ़ते हैं, ये था, ये तो था किसी संख्या को percentage में कैसे बदलेंगे। अब आगे होगा कि किसी percentage वाली संख्या को, percentage वाली संख्या को मोनोमेरिकल वैल्यू या फ्रैक्शन में कैसे बदलेंगे। कोई भी percentage वाली वैल्यू को percentage कहने का मतलब क्या है कि मान लीजिए हम हमने लिखा बीस प्रतिशत यानी बीस परसेंट, इस बीस प्रतिशत को हम फ्रैक्शन यानी भिन्न में कैसे बदलेंगे। तो इसको भिन्न में बदलने के लिए सिंपल सी बात है कि आपको बताया है कि परसेंट जहाँ होगा उसका मतलब एक बट्टा में सौ होता है। ठीक है, तो हम यहाँ पे सिंपल बीस लिखेंगे और गुणे क्या कर देंगे one by hundred, one by hundred, okay. तो वन बाई हंड्रेड कर देंगे तो यहाँ पे अगर वन बाई हंड्रेड करते हैं तो इससे ये कट जाएगा और इससे ये कटेगा, यानी पाँच, वन बाई फाइव इसका आंसर आएगा। ठीक है, तो सिंपल सी ये बात याद रखिएगा, जब भी किसी संख्या को प्रतिशत में बदलना होगा तो सौ बट्टा सौ यानी सौ परसेंट से गुणा करते हैं, और जब भी कोई percentage संख्या को फ्रैक्शन में बदलना होगा, फ्रैक्शन में यानी भिन्न में बदलना होगा, तो वन बाई सौ से गुणा करते हैं, एक बट्टा सौ से गुणा करते हैं। ठीक है, ओके, तो आगे बढ़ते हैं, तो आपको समझ में आया होगा। और वही हम क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन आपका वही था पहला जो हम तीन क्वेश्चन आपको बोले थे। पहला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार हम लोग का होगा। क्वेश्चन ये होगा कि देखिए ऐसे क्वेश्चन होता है कि 500 मान लीजिए कोई संख्या है, मान लीजिए 500 है, या आप दुकान पे जाते हैं, दुकान पे जाते हैं, किसी बुक का मूल्य, किसी किताब का मूल्य 500 है, ठीक है। दुकानदार बोलता है कि आपको हम 20% का छूट देंगे, यानी कितने प्रतिशत का, बोला कि 500 का बुक है तो 500 का हम 20%, 500 का 20% आपको हम छूट देंगे, छूट देंगे, यानी 500 का 20% छूट देगा। तो अब तो आपको कम मूल्य देना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि 20% का छूट है। लेकिन अब आपको निकालना पड़ेगा कि ये 20% होगा कितना, 500 का 20% होगा कितना, ये कैसे निकालें हम। ओके, तो देखिए कैसे निकाला जाता है। का मतलब सिंपल सी बात है, इसको हम नीचे लिखते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे नीचे लिखते हैं 500 हमने लिख दिया, 500 आप लोग लिख लीजिएगा। का का मतलब गुणा होता है, इतना तो पता होगा मैथ में कि का का मतलब गुणा, ठीक है, का का मतलब गुणा है, तो का का मतलब गुणा है तो गुणा लिख दिए। अब 20 लिख दिए 20, लेकिन ये तो Percentage भी है ना, तो आपको बोले थे कि Percentage जहां दिखे उसको हटाने के लिए एक ही नियम है कि एक बट्टा में 100 कर दीजिए, है ना। Percentage जहां दिखे तो जो भी संख्या में लगा है उस संख्या से, उस संख्या में एक बट्टा सौ से गुणा कर दीजिए, हट जाएगा, ठीक है, कोई बात नहीं, इसको हटाना बड़ी बात थोड़ी है। गुणा एक बट्टा में सौ कर देंगे। ओके, तो गुणा एक बट्टा में सौ किए तो ये जो सौ है इसके भी बट्टा में आ जाएगा, कह सकते हैं, और या इसके भी बट्टा में, यानी 500 के भी बट्टा में आ सकता है, यानी ये सबके पूरे बट्टा में सौ है, ठीक है। अब तो कट जाएगा, कटा सकते हैं कैसे, तो कुछ इस प्रकार। चलिए, अगर दो जीरो से हम दो जीरो इसको कैंसिल कर दे सौ का, तो क्या बच जाएगा, बीस पाँचे सौ, यानी जो दुकानदार है अब आपको सौ रुपये छूट देगा, यानी पाँच सौ पे सौ रुपये आपको छूट देगा, सौ रुपये आपको छूट देगा। यानी जो वस्तु पाँच सौ का दे रहा था वो बीस परसेंट छूट करके अब आपको कितना में देगा, तो पाँच सौ में से सौ घटा लीजिएगा, वही आपका उत्तर होगा, यानी अब वो आपको वस्तु चार सौ में देगा। सही है। ओके, अगर आपको समझ में आ रहा हो तो वीडियो को अवश्य लाइक करिएगा, और ऐसा कोई भी आपका दोस्त हो जिसको Percentage में दिक्कत हो, बेसिक पता ही नहीं उसको, ये वीडियो उसको शेयर करिएगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर अगला हम लोग का होगा, क्वेश्चन वही अगला होगा। जैसे क्वेश्चन क्या होगा कि मान लेते हैं कि आप जैसे मान लीजिए नॉर्मल हाई स्कूल में आप हैं, तो हाई स्कूल में छः सब्जेक्ट कुल मिला कितना मार्क हो जाता, टोटल मार्क्स कितना होता है, छः सौ होता है, इतना तो पता है, छः सौ पूरा मार्क्स होता है, ये तो सही है। अब क्या होता है कि आप एग्जाम दिए, आप एग्जाम जब दिए तो आपको 600 में से, है ना, 600 में से कितना मिल गया, तो 600 में से आपको यहाँ पे 600 में से आपको मिला 400 नंबर, 600 में से 400 मिला। अब आप सोच रहे हैं कि हम Percentage कैसे निकालें, क्योंकि आपसे पूछा जा रहा है कि आप ये बताओ कि कितना प्रतिशत हुआ, कितना प्रतिशत हुआ, यानी आप 600 का तो टोटल था, 600 क्या था, 600 तो टोटल था, और आपने 400 नंबर लाया, 400 नंबर यानी आपका प्राप्तांक ऑब्टेंड मार्क कितना है 400, टोटल मार्क्स 600 है, तो कितना परसेंट होगा। अब कैसे निकालेंगे आप, तो देखिए इसको अगले स्लाइड पे हम लोग चलते हैं और इस पे समझाते हैं आपको। देखिए क्वेश्चन इस प्रकार बनता है, क्वेश्चन इस प्रकार बनता है कि 600 यानी 600 आपने टोटल नंबर आपका था, लेकिन आपने पाया कितना 400। तो क्वेश्चन इस प्रकार बनता है कि 600 का, 600 का है ना, यानी क्वेश्चन ऐसे बनता है कि 600 का 400, 600 का 400 कितना परसेंट है, यानी जो 600 नंबर है, 600 नंबर जो है 600 का 400 कितना प्रतिशत है। ओके, तो 600 का 400, 600 का अगर 400 की बात करें, 400 यहाँ पे एक जीरो हटाते हैं, 400 कितना प्रतिशत है, कितना परसेंट है। ओके, यानी 600 का 400 कितना प्रतिशत है, नहीं तो इसको उलट के भी लिख सकते हैं क्या, 400 कॉमा करिए, 400 कॉमा यहाँ पे करते हैं, 400 600 का, 400 600 का कितना प्रतिशत है, ऐसे भी कह सकते हैं हम, कितना परसेंट है। ओके, क्वेश्चन समझ में आ रहा है, यानी जो आपका टोटल मार्क्स था 600, आपने पाया कितना 400। ओके, टोटल मार्क्स यहाँ भी 600 है, कितना पाया 400, ऐसे भी घुमा के लिख सकता है भाई, ऐसे भी कोई बोल सकता है कि हाँ टोटल 600 नंबर था, आपने 400 पाया, ये बताओ कितना परसेंट हुआ। तो आपको ये देखना पड़ेगा कि 600 का 400, 600 का 400 कितना परसेंट है, या आप ऐसे भी कह सकते हैं कि 400 600 का कितना परसेंट है। ओके, तो देखिए हमेशा तुलना किया जाता है, percentage एक तुलना है। तुलना क्या है कि जो 400 है ना, ये 600 से तुलना कर रहा है, यहाँ भी जो 400 है 600 से तुलना कर रहा है, तो ये जो तुलना कर रहा है ना, ये तुलना कर रहा है, तो आप ये तुलना को हल कैसे करेंगे। तो तुलना करने का मतलब क्या होता है कि जो भी आपका टोटल नंबर होता है, जो भी आपका टोटल नंबर पाए हैं, जो भी टोटल नंबर होता है, यानी टोटल नंबर कितना है यहाँ पे अगले स्लाइड पर हम लोग चलते हैं। टोटल नंबर आपका कितना था 600, आप पाए कितना है 400। ओके, यानी आपने कहा था, एक और नोट यहाँ पर याद रखिएगा, जिसके बाद का, जिसके बाद का लग जाए या से लग जाता है, ओके, उसको हम लोग नीचे लिख देते हैं, उसको बेस में, यानी बेस में क्यों लिखते हैं कि उसी से तुलना होता है, जिससे तुलना होता है उसको नीचे रखते हैं। अब याद कैसे रखेंगे, देखिए तुलना अगर करते हैं, तुलना करने वाला जो यहाँ पे तुलना करने वाला, ये तुलना करने वाला अधिक है, तुलना जिससे कर रहे हैं आप, तुलना तो अधिक है वो, तो जब अधिक है तो अधिक वाला क्या होता है, भारी होता है, भारी नीचे आता है, भारी नीचे आता है, बस दिमाग में याद रखिएगा। हाँ, भारी जो होता है वो भारी नीचे आएगा, यानी हर में आएगा। तो भारी मतलब क्या है, भारी तो 600 है 400 से, 600 से 400 क्या है, आपको 600 भारी है, 400 हल्का है। तो ऐसे भी आप याद जैसे भी रिलेट करना हो, लेकिन याद रखिएगा कि 600 से तुलना किया जा रहा है, 600 को हर में लिखेंगे और 400 जो पाए हैं वो ऊपर रहेगा, यानी अंश में रहेगा। तो ये तो हमारा फ्रैक्शन बना, लेकिन फ्रैक्शन तो बन गया। अब फ्रैक्शन जब बना है तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, तो ये फ्रैक्शन बनता है, लेकिन हमको अगर Percentage निकालना होगा तो Percentage का मतलब सौ बट्टा सौ, सौ बट्टा सौ आपको बताए थे, लेकिन जनरली सौ बट्टा सौ है ना कोई नहीं लिखता है, मतलब उसकी या तो कहिए कि उसके बारे में उसको पता नहीं है या लिखना नहीं चाहता, तो सौ बट्टा सौ कोई नहीं लिखता, सिंपली सौ लिखा जाता है और बाद में जाके Percentage लगा देता है। अरे भाई Percentage आ कहाँ से जाएगा जब आपने सौ बट्टा में सौ लिखा नहीं तो, है ना। तो सौ बट्टा में सौ लिखा नहीं तो आप लोग एक बार सौ बट्टा में सौ लिख कर प्रैक्टिस करिए और उसके बाद आपको प्रैक्टिस हो जाए तो बाद में Percentage लगा सकते हैं, ठीक है। अगर इसको हम लोग काटें तो 600 से ये पूरा कट गया आपका, 600 से कट गया। अब अगर काटना चाहें तो ये अगर कटेगा कैसे, जो ऊपर दिया है ये कटेगा कैसे, तो इसको काटने के लिए आप ऐसे काट सकते हैं कि छः है ना चालीस कटेगा, छः छः के छत्तीस, छः छः के छत्तीस, तो बचा क्या छत्तीस चार चालीस, चार फिर तो चालीस हो जाएगा, तो फिर छः छः के छत्तीस, ओके छत्तीस, फिर चार बचा, फिर छः छः के मतलब छः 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 आता ही रहेगा, छः और छः आता ही रहेगा। तो अब अगर पॉइंट में लिखना होगा तो सिक्स पॉइंट सिक्स सिक्स ऐसे लिख सकते हैं। और गुणे यहाँ पे क्या है, गुणे वन बाई सौ था, तो गुणे वन बाई सौ के स्थान पे क्या कर देंगे Percentage, है ना, गुणे वन बाई, क्योंकि यहाँ से तो हट गया ये, ये सौ बचेगा तो वन बाई सौ गुणा किए थे, इसीलिए इसका Percentage कितना हो जाएगा छाछठ पॉइंट छः छः परसेंट। बाकी ये इतना तो आप सॉल्व कर लेंगे जितना हमने सॉल्व किया था, है ना। ठीक, आगे बढ़ते हैं, ये तो हो जाएगा, ठीक है। अगला बस हम लोग का लास्ट एक क्वेश्चन होगा। क्वेश्चन ये होगा कि यदि कोई व्यक्ति, यदि ऐसा क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन इस प्रकार होता है कि जैसे मान लीजिए एक व्यक्ति राम है, एक विद्यार्थी राम है, राम पा गया 500 नंबर, राम पा गया 500 नंबर, और एक और व्यक्ति है श्याम, एक और व्यक्ति श्याम है, वो 400 नंबर लाया, वो 400 नंबर लाया। अब क्या होता है, अब तो यहाँ पे ये पूछा जाता है, ये बताओ कि राम तो 500 लेकर आ गया, श्याम 400 लेकर आ गया, तो अब पूछा जाता है कि ये बताओ कि राम से, राम से किससे, तो राम से श्याम कि, देखिए कौन कम है, तो श्याम कम है और राम अधिक है, तो राम से श्याम कितना कम है, कितना कम है ना, कितना परसेंट, कितना परसेंट कम है, ऐसे लिख सकते हैं, कितना परसेंट, कितना परसेंट कम है, कितना परसेंट कम है। तो ये कैसे हम लोग निकालेंगे, अब ये कैसे निकालेंगे, तो एक बात ध्यान रखिएगा, ये किससे तुलना कर रहा, राम से, किससे तुलना कर रहा, राम से, यानी राम से तुलना कर रहा। तो याद रखिए कि राम से जब तुलना करें तो राम से जब तुलना करें तो राम को क्या करेंगे, राम वाला जो वैल्यू है वो राम वाले वैल्यू को हम लोग नीचे लिखते हैं, यानी 500 को नीचे लिखना पड़ेगा, 500 को नीचे लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो राम से, तो राम को राम से तुलना कर राम वाले वैल्यू को नीचे, मतलब जिसके आगे से लगा होगा, का लगा होगा, उसको नीचे ही लिखना होता है। तुलना तो राम से हो रही है, ठीक। से कितना परसेंट कम है, तो ये बताइए राम का 500, श्याम का 400, ओके। तो राम से श्याम कितना कम है, तो कम है 100, कम है 100, लेकिन हमको percentage में तो बताना है, हमको तो percentage बताना होगा। ये वैल्यू आप लोग याद रखिएगा, ये वाला। हम आगे स्लाइड पे चलते हैं, यहाँ पे भर गया है स्लाइड हमारा। तो 500 है, 500, ओके, और कितना कम है, यानी श्याम कितना कम है, 100। तो आगे चलिए, इसमें क्या लिखना होता है, 100 बट्टा में 500 और गुणे 100, 100। अगर इसको काट पीट में चाहें तो जीरो से जीरो ये जाएगा, 5 से ये काटिए तो 20 पाँच सौ, यानी क्या है कि ये 20% कम है, ठीक है। मतलब एग्जाम्पल के तौर पे क्या है कि जैसे मान लीजिए कि यहाँ पे राम जो है, राम राम अगर 100% नंबर पा गया है, 100% पा गया है, तो श्याम उससे 20% कम होगा। श्याम उससे किससे, राम से 20% कम होगा, तो 20% कम होगा तो कितना हो जाएगा, 80%। कैसे, तो 100 में से 20 घटा दीजिए, जो आएगा वही आंसर होगा, ओके। तो है ना, तो श्याम 80% लाया है तो राम लाया है 100%, ओके। तो 20% का यही मतलब होता है। और हो सकता है कि अगर 100 पे ही तुलना हम कर रहे हैं, 100 पे ही तुलना कर रहे हैं, तो राम 100 लाया है तो श्याम 80% लाया है, यानी जो श्याम है राम से 20% कम है। राम अधिक था, राम अधिक था, आपने देखा था कि राम क्या था, राम तो अधिक था, राम 500 था, श्याम 400 था, ठीक है। तो श्याम 100 अधिक था, श्याम 100 कम था, सॉरी श्याम 100 कम था किससे, राम से, ओके। तो आशा करते हैं कि आपको अच्छे से क्लियर हुआ होगा। अगर समझ में आया हो तो वीडियो को अवश्य लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय।